नहीं, अगर आप टाइप वन डायबिटिक नहीं है, यानी बचपन से आपको diabetes नहीं है, तो आपको इंसुलिन की ज़रूरत नहीं होनी चाहिए। लेकिन आजकल कंपनीज ने कुछ ऐसे नियम बना दिए हैं कि सबको इंसुलिन लेनी चाहिए ताकि वो अच्छी तरह से कंट्रोल कर सकें सब चीज़ों को। और वो इंसुलिन पेन वगैरह भी आपने लिया होगा शायद। तो ये होता क्या है कि हर एक पेन जो लिख लिखा जाता है और वो रजिस्टर हो जाता है कंप्यूटर में और कंपनी में रजिस्टर हो जाता है, और लोग फिर जाते हैं अलग अलग लोगों के पास और कहते हैं कि आप आपने आपके ने इतने ज़्यादा प्रेस्क्राइब किए, इतने ज़्यादा पेन आपके बिक गए और आपको जो है पूरे परिवार को आपको एक क्रू क्रूज़ का गिफ्ट मिलेगा और आपको कार मिलेगी। तो क्या करें, वो वो ऐसा करते हैं फिर। तो होता, मैं मैंने तो आपको कोई ट्रीटमेंट नहीं बताया, मैं तो आपको सिर्फ सजेशन दे रहा हूँ और बता रहा हूँ कि कैसे होता है। और अचानक ये इतने ज़्यादा इंसुलिन के अंदर इंटरेस्ट क्यों डेवलप हो रहा है वर्ल्ड वाइड? क्यों? क्योंकि उनका इंटरेस्ट है कि वो आपको डायबिटिक रखना चाहते हैं हमेशा के लिए, और इसीलिए आपको बोलते हैं कि चपाती खाएं आप। आप घर पे चपाती खाती होंगी पक्का। देखिए, और होता क्या है कि वीट के अंदर ग्लूटेन होता है और ग्लूटेन जो है वो बीटा सेल्स जो होती हैं पेनक्रियास के अंदर उसको डैमेज करती हैं, और वीट आपको परमानेंट डायबिटिक रखता है ताकि आप परमानेंटली पेशेंट बन जाएं। तो इसका सबसे अच्छा जो तरीका है वो है millets. Millets के अंदर एक स्पेशल विटामिन बी सेवनटीन होता है और ये जो विटामिन होता है ये कैंसर से लेके कॉमन कोल्ड तक सब चीज़ों में बहुत ज़्यादा मदद करता है। और एक डॉक्टर हैं मैसूरू के अंदर जो कि बहुत ही क्वालिफाइड डॉक्टर हैं और उन्होंने बहुत बड़ी कंपनी का जॉब छोड़ दिया अमेरिका के अंदर, बहुत सैलरी, बड़ी सैलरी उनको मिल रही थी, और उन्होंने पाँच एकड़ का एक प्लॉट लिया मैसूरू के अंदर और वहाँ पर millet को उगा रहे हैं। और ख़ास बात यह है कि millet को उगाने के लिए बहुत ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं पड़ती। वहाँ पे अलग अलग तरह की वो मिलेट्स उगा रहे हैं और वो diabetes और अलग अलग तरह की प्रॉब्लम को वो ठीक कर रहे हैं सिर्फ millets के द्वारा। और उनका क्लिनिक है और वो फ्री में वो सबकी सेवा कर रहे हैं और बहुत ही अच्छे तरीके से वो मैसूरू में ये काम चला रहे हैं। और उनका नाम है dr khadar. सबको कोई ना कोई बीमारी है, लेकिन बीमारी आपको मारती नहीं है। हम डॉक्टर डिजीज़ को डेथ के साथ कनेक्ट करते हैं ताकि आपको डर लगे, क्योंकि पेशेंट ज़्यादा चाहिए। और मैं आपको एक और एग्जांपल देता हूँ कि कैसे आपको बेवकूफ़ बनाया जाता है। मैं आपको बताता हूँ कि अगर आप डायबिटिक हैं, साउथ इंडियन हैं, राइस खाते हैं और आपको बताया जाता है कि आप कल से गेहूं की चपाती खाएं, और इससे बहुत तरह की प्रॉब्लम परिवार के अंदर क्रिएट होती हैं, क्योंकि घर में किसी को चपाती बनानी आती नहीं और वो उनको दिक्कत होती है बनाने में।
और वो ऐसी चीज़ घर पे करते हैं जिसको पसंद जो पसंद नहीं है उनको, और ऐसी चीज़ करना जो आपको पसंद नहीं है वो बहुत गलत चीज़ है। और वो करती हैं ऐसा क्योंकि क्योंकि डॉक्टर ने बताया है कि वो ज़्यादा जिएंगे अगर वो वीट की रोटी खाएंगे। लेकिन मैं आपको वीट के बारे में सच्चाई बताता हूँ कि वीट के अंदर ग्लूटन होता है। वीट ग्लूटन डायरेक्ट डैमेज करता है आपके पेनक्रियाज को, और वीट आपकी डायरेक्टली बीटा सेल्स के अंदर जाता है पेनक्रियाज के अंदर, और वो आपको परमानेंटली डायबिटिक रखता है। और यही ऐसे ही बीमारी पैदा होती है और ऐसे ही आप आपको बिजनेस मिलता है। और अगर हर एक डायबिटिक पेशेंट अगर ठीक हो जाएगा, diabetes अगर होगा ही नहीं, तो फिर कैसे जिएंगे सब लोग? तो आपको समझ में आ रहा है? तो किसी को भी किसी का भी यकीन ना करें, आप अपने आप का यकीन करें, यही सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है। और ये कैसे होता है, हम आपको बताते हैं कि ये नॉर्मल शुगर है। नॉर्मल शुगर की कोई डेफिनेशन ही नहीं है, ये तो स्टेटिस्टिकल डेटा है, एवरेज है। और मैं आपको पूछता हूँ कि इंडियन मेल्स की एवरेज हाइट क्या है। आप एक हज़ार लोगों को इकट्ठा करेंगे, आप गॉसियन कर्व बनाएंगे, मीन लेंगे स्टैंडर्ड डेविएशन से, और आपके बाद उसको प्लस माइनस टू लगाएंगे और कहेंगे कि ये एवरेज हाइट है, और हम उसको नॉर्मल की तरह एक्सेप्ट करेंगे, और जो उसको मेट नहीं करता वो एबनॉर्मल हो जाएगा। अभी सोचिए कि अमिताभ बच्चन अगर चेकअप के लिए आते हैं, उनकी हाइट कितनी है, सिक्स पॉइंट टू, तो उसकी टांगें काट देंगे ताकि वो नॉर्मल बन, बन जाए। और जया बच्चन जाएंगे चेकअप के लिए, फोर पॉइंट सिक्स है, तो उनके लिए ट्रीटमेंट क्या है कि वो लेग्स उनको ट्रांसप्लांट कर दें ताकि वो एवरेज हाइट की बन जाए। और यही किया जाता है, और इसी को बताया बोला जाता है कि एवरेज जब नॉर्मल बन जाती है, और इसको फॉल्स पॉजिटिव बोलते हैं। अगर आपको स्टेटिस्टिक थोड़ा बहुत भी पता है तो जब आप डिजीज़ स्टेटिस्टिक्स को नॉर्मल हेल्दी लोगों पर अप्लाई करते हैं तो हर एक पैरामीटर जो चेक किया जाता है उसके ऊपर पाँच से दस प्रतिशत फॉल्स पॉजिटिव आते हैं। तो अगर आप हॉस्पिटल जाते हैं चेकअप के लिए तो पाँच सौ पैरामीटर चेक होते हैं, और हर एक पैरामीटर के लिए अगर पाँच परसेंट फॉल्स पॉजिटिव हैं तो पाँच सौ पैरामीटर के लिए करीब पच्चीस सौ फॉल्स पॉजिटिव हो गए। तो सौ लोग अगर चेकअप के लिए जाते हैं तो पच्चीस सौ पेशेंट बाहर आते हैं। और इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब यही हुआ कि अगर एक पेशेंट है तो उसको कई तरह की बीमारियां हो सकती हैं और वो कई तरह की बीमारियों का उसके ऊपर लेबल लग जाता है।